नमस्कार दोस्तो आज हम बात करते हैं फैक्ट के बारे में यदि आप दूसरों से अपनी लक्ष को बताते हैं तो आपके सफल होने की संभावना कम हो जाती है क्योंकि इसे आपकी अपना मोटिवेशन खो देते हैं फैक्ट नमर टू जो लोग खुद से बात करते हैं वे संभाव से अस्माट होते हैं फैक्ट नमर थिरी आपका दिमा केवल फुटी साल की उमर तक ही बढ़ता है उसके बाद शिकुरने लगता है फैक्ट नमर फोर हमारा मन किसी भी तरह से रिजक्षन को सारेरک दर्ध के तोर पर ही महसूष करता है फैक्ट नमर फायव यदि कोई व्यक्ति छोटी छोटी बातों पर भी ज्यादा हस्ता है तो वह अपने आपको अंदर से अकेला महसूष करता है फैक्ट नमर शिक्स जब दो लोग बात कर रहा है और उनमें से एक विक्ति बार बार अपना पैर थोड़ी दूर कर रहा है या बार बार एक पैर को बाहर की दिशा में घुमा रहा है तो इसका मतलब यह हो सकता है कि वह उसकी बात नहीं सुनना चाहता और वहां से जाना चाह फैक्ट नमर सेवन बुद्धिमान व्यक्ति आवसत व्यक्ति की तुलना में कम दोस्त बनाते हैं व्यक्ति जितना होसियार होता है वह उतना ही चैनात्मक होता है फैक्ट नमर एट गर्म पानी से असनान करने पर अकेला अपन की भावना से लड़ने में मदद मिलती है फैक्ट नमर नाइन जो व्यक्ति जितना होस्यार होता है वह उतनी ही तेजी से सोचता है और उससी के लिखावट उतनी ही खराब होती है या उतनी ही बेढ़ंगी होती है फैक्ट नमर टेन जो जितना ज्यादा सोता है वह उतना ही ज्यादा उदास रहता है फैक्ट नमर 11 यदि आप अपने पसंदीदा गती का अलार्म बना लेतों कुछ दिनों में आप उसे ना पसंद करने लगेंगे फैक्ट नमर 12 कोई अधियन के द्वारा पता चला है कि महलाएं आउसत 47 यानि 47 घंटे और 15 मिनर्ट से ज्यादा किसी भी सिक्रेट बात को अपने मन में नहीं रख सकते फैक्ट नमर 13 ज्यादा आकरसक इस्तिरी प्रूसों के जीवन की परती पोजिटीव नजरिया से रखते हैं फैक्ट नमर 14 हम ज्यादतर वक्त अपने यादों को याद करते हुए बिताते हैं फैक्ट नमर 15 कुछ लोग बहुत ज्यादा खुश होने से डरते हैं क्योंकि उन्हें लगता है कि कुछ देर में वह दुखी हो जाएगा फैक्ट नमर 16 जो लोग दूसरे को खुशी रखने की कोशिस करते हैं वह अक्सर खुद ही अकेला महशूस करते हैं